नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप देख रहे हैं BiharwalaRjv यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि CITS course क्या है, CITS course हम कैसे करते हैं, CITS course के लिए क्या क्वालिफिकेशन है, क्या एज होता है, कहाँ से हम करेंगे और कब अप्लाई करेंगे, इसी के बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अभी हम बताएंगे कि CITS क्या होता है। तो CITS सबसे पहले जानते हैं, CITS का जो फुल फॉर्म होता है होता है क्राफ्ट्स इंस्ट्रक्टर ट्रेनिंग स्कीम। मतलब कि आप इंस्ट्रक्टर बनिएगा तो उसी का एक कोर्स है। और इंस्ट्रक्टर किस चीज़ का बनिएगा, तो आईटीआई का। आप जैसे देखिए CITS जो होता है वो जो कोर्स है हम करते हैं तो आईटीआई का टीचर बनते हैं। आईटीआई का टीचर बनने के लिए हमारे पास CITS course होना बहुत ज़रूरी है, तभी हम अप्लाई कर सकते हैं। अब CITS course हम कैसे करेंगे, तो CITS course हम वही लोग भर सकते हैं फॉर्म जो कि आईटीआई किए हैं और जो CTS course किए हुए हैं। जो CTS और आईटीआई का कोर्स किए हैं वो अप्लाई कर सकते हैं और CITS course कर सकते हैं। CITS course जो होता है वो प्रत्येक साल उसका मतलब जो बैच होता है वो निकलता है वैकेंसी, और आप उसका अप्लाई करके आपको एंट्रेंस क्वालिफाई करना पड़ेगा। अगर आप एंट्रेंस क्वालिफाई कर लेते हैं उसके बाद आपको NSTI में काउंसलिंग होता है और आप वहाँ से CITS course करिएगा। आप जानिएगा कि सी NSTI क्या होता है, तो NSTI के थ्रू ही CITS course करिएगा। NSTI मतलब होता है नेशनल स्किल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। ये जो होता है प्रत्येक राज्य का जो राजधानी होता है, जैसे कि आप बिहार का ले लीजिए, पटना हो गया, या फिर आपका हावड़ा हो गया, फिर आपका जैसे लखनऊ हो गया यूपी में, तो हर एक राजधानी में आपका वहाँ पे हर प्रत्येक राज्य में आपका जो होता है NSTI institute आपका होता है, वहाँ से आप CITS course कर सकते हैं। जैसा कि आपको पिछले वीडियो में हम बताए थे, CTS course भी NSTI ही कराती है। विभिन्न प्रकार के हम ट्रेड से कर सकते हैं CTS course भी और CITS भी। हम जिस ट्रेड से आप करना चाहते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रीशियन, फिटर, प्लम्बर, टर्नर या फिर और भी ट्रेड से आप CITS course कर सकते हैं। उसके बाद जैसे ही वैकेंसी आता है टीचर का, जैसे कि आईटीआई के टीचर का वैकेंसी आएगा तो आप अप्लाई करके आपका सिलेक्शन होगा, आप वहाँ पे टीचर बन सकते हैं। तो निश्चित ही आप समझ गए होंगे कि C I T, CITS course क्या होता है। जैसे बहुत सारे भाई लोग का कन्फ्यूजन होता है कि CITS course क्या है और CTS क्या है, क्या CTS और CITS एक ही है? तो नहीं, CITS और CTS दोनों ही अलग है। CTS एक आईटीआई की तरह है और CITS में आप आईटीआई का टीचर बन सकते हैं। तो निश्चित ही इस वीडियो के माध्यम से आप समझ गए होंगे कि CITS course क्या होता है और CTS course में क्या अंतर होता है, दोनों आप समझ गए होंगे और कैसे क्या करते हैं, क्या क्वालिफिकेशन होता है और कब हम कर सकते हैं, तो ये सब कुछ आप समझ गए होंगे। तो जो भाई लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।